हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज धनु राशि के बारे में बात करेंगे। राहु अब राशि बदलने वाला है। मेष राशि को छोड़कर अब मीन राशि पर वक्री है, इसलिए मीन राशि पर जाने वाला है। दिनांक 30 अक्टूबर 2023 को यह स्थिति प्रारंभ होगी शाम को पाँच बजकर बयालीस मिनट से, और यह स्थिति चलेगी 18 मई 2025 तक। इसलिए यहाँ पर लिखा है 2023 से 2025। तो 18 मई 2025 रात्रि सात बजकर तीस मिनट तक यह स्थिति चलेगी। तो 18 महीने, राहु के 18 महीने राहत वाले होंगे कुछ क्षेत्रों में, और क्या बड़ी-बड़ी राहत वाली स्थितियां रहेगी उसको आज जानेंगे, और धनु राशि वालों को क्या चमत्कारिक लाभ मिल सकते हैं इस विषय पर चर्चा करेंगे। हाँ, एक बात अलग है कि अब राहु आपकी राशि से चौथा पड़ेगा और उसके बारे में अलग से एक वीडियो और बनाऊंगा, वहाँ पर क्या सावधानियाँ रखनी है उस विषय पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन आज लाभ वाली, राहत वाली स्थितियों पर चर्चा करेंगे। तो तारीख आपने जान ली, 30 अक्टूबर 2023 से 18 मई 2025 तक यह स्थिति चलेगी। अब एक बात और है कि साढ़े साती तो आपको समाप्त हो चुकी है, लेकिन राहु के भी शुभ अशुभ फल हर राशि पर पड़ते हैं और उसको जानना बहुत ज़रूरी है। समस्याएं अगर धनु राशि वालों को आ रही है तो किन क्षेत्रों में समस्याएं आ रही थी वे आप स्वयं ही जानते हैं, लेकिन आज जो राहत वाली स्थितियां बता रहा हूं इन क्षेत्रों में तो अब राहत आपको मिलेगी, क्योंकि राहु जब उन स्थानों पर अपना प्रभाव ही नहीं देगा तो फिर वहाँ के अशुभ फल कैसे आएंगे। तो इसी विषय पर चर्चा करेंगे। वैसे राहु के बारे में कहा गया है कि जब भी किसी राशि पर जाता है, प्रवेश करता है, गोचर करता है, तो उससे तीन महीने पहले ही उसके प्रभाव आने शुरू हो जाएंगे। तो ये प्रभाव यूँ मानकर चलें, तीन महीने अगर नहीं मानते हैं तब भी यह मानकर चलें कि सितंबर मध्य से या अक्टूबर शुरुआत से तो इसके प्रभाव इन क्षेत्रों में शुभ आने शुरू हो जाएंगे, जो क्षेत्र मैं बता रहा हूँ आज इस वीडियो में। मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, इन आठ राशियों के बारे में जानकारी मैं दे चुका हूँ। राहु कैसे फल देगा, कैसे शुभ फल मिल सकते हैं उसके परिवर्तन से, तो वह वीडियो भी आप देख सकते हैं इसी चैनल पर। तो शुरू करते हैं। धनु राशि से यदि गणना करें, अभी तो तीन महीने और रहेगा, लेकिन प्रभाव अगस्त सितंबर से ही शुरू हो जाएगा राहु का। तो 30 अक्टूबर को यह स्थिति बदलने वाली है।
राहु अभी वर्तमान में मेष राशि पर गोचर कर रहा है। गोचर स्थितियां हम चंद्र कुंडली से देखते हैं। आपकी धनु राशि है तो आपकी जो चंद्र कुंडली है उसको खोलें, प्रथम भाव में नौ का अंक लिखा होगा और वहाँ पर चंद्रमा लिखा होगा। तो आप जन्म कुंडली को देखकर भी पता लगा सकते हैं कि आपकी धनु राशि है या नहीं। नौ नंबर पर चंद्रमा कुंडली में किसी भी भाव में नौ नंबर अंक लिखा हुआ है, वहाँ पर चंद्रमा लिखा हुआ है तो आपकी धनु राशि होगी। और तभी यह जानकारी आपके लिए उपयोगी भी होगी, क्योंकि तभी आपकी धनु राशि होगी। अब धनु, मकर, कुंभ, मीन, मेष, पांचवा राहु था, इतने समय से चल रहा है, अभी भी चलेगा। यूं मानकर चलें अगर तीस अक्टूबर को पकड़ कर चलें तो तीन महीने और चलेगा। तो राहु पांचवा है, पांचवा राहु है तो उसके प्रभाव किन किन भावों पर चंद्र कुंडली देखें तो किन किन भावों पर उसके अशुभ प्रभाव थे उन पर चर्चा करेंगे। सबसे पहली स्थिति पंचम भाव पर प्रभाव था, क्योंकि पांचवा राहु था और वहाँ से जैसे ही राहु उतरेगा तो वहाँ पर राहु का प्रभाव समाप्त हो जाएगा, तो वह भाव राहु से मुक्त हो जाएगा। तो जो जो भाव मुक्त होंगे और वहाँ पर अगर कोई रुकावट बाधा आ रही है तो वह अब होगी दूर और उन भावों से संबंधित मिलेंगे लाभ। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। सबसे पहली स्थिति क्या है? पंचम स्थान पर राहु था चंद्र कुंडली में, तो वहाँ पर राहु के बुरे प्रभाव थे, वे अब दूर होंगे। तो क्या सबसे पहली स्थिति क्या होगी? पेट से संबंधित कोई समस्या आ रही थी या पेट का कोई ऑपरेशन हुआ है तो वहाँ पर कोई समस्या है पेट से संबंधित, तो वह अब दूर होने वाली है। दूसरी बात, बुद्धि में कोई विकार, कोई समस्या या विचार अधिक आते थे, बुद्धि में बुरे बुरे विचार आते थे या गुस्सा ज़्यादा आता था, तो वह भी अब दूर होगा। इसके अलावा कुशाग्र बुद्धि के अब होंगे, तो बुद्धि में अच्छे विचार आएंगे, काम भी ढंग से करेंगे। संतान का योग बनेगा। संतान का योग अभी तक नहीं बन रहा है, संतान नहीं हो रही है, तो अब योग बनेंगे, क्योंकि अब इन स्थानों पर गुरु का शुभ प्रभाव भी शुरू हो जाएगा। राहु के साथ गुरु था इतने समय से, अब गुरु भी मुक्त हो जाएगा राहु से, तो गुरु के शुभ प्रभाव आने शुरू हो जाएंगे। तो इस बात को समझना भी बहुत ज़रूरी है। गुरु राहु की युति अच्छी नहीं होती है। राहु जब गुरु को छोड़ेगा तो गुरु भी मुक्त होगा, और गुरु के साथ राहु की युति ठीक नहीं है, अकेला गुरु अब होगा तो गुरु के शुभ फल मिलने शुरू हो जाएंगे, तो संतान का योग बनेगा। संतान से भी लाभ मिलेगा और संतान अगर है तो उसको भी लाभ मिलेगा। ईश्वर की भक्ति, उसमें आस्था बढ़ेगी। अगर आस्था कहीं कमी थी, गुस्सा आ रहा था, भगवान की पूजा करने की इच्छा नहीं थी, तो वह अब दूर होगी, ईश्वर के प्रति श्रद्धा बढ़ेगी।
अगर आप स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई लिखाई भी अब अच्छी करेंगे, अब ध्यान देंगे। पढ़ाई लिखाई में कोई समस्या आ रही थी धनु राशि वालों को तो वह भी अब दूर होगी। पारिवारिक कोई समस्या है परिवार में, पत्नी से, संतान से, या संतान आपसे परेशान है, आपकी पत्नी भी आपसे परेशान है, या आपके पति आपसे परेशान है, मान लीजिए कोई महिला है धनु राशि की और पति परेशान है, तो वह समस्या भी अब दूर दूर होगी, क्योंकि आपकी बुद्धि अब अच्छी होगी। मान लीजिए कोई विकार आ गया या आपने कोई गलत काम कर दिया तो वह अब समस्या नहीं आएगी, परिवार में भी अब शांति का माहौल बनेगा। प्रेम विवाह के मामले में भी शुभ स्थिति बन रही है। प्रेम विवाह के मामले में बहुत अच्छी स्थिति बन रही है। प्रेम विवाह करना चाहते हैं धनु राशि वाले तो अब कर सकते हैं। निर्णय में कोई दिक्कत आ रही थी, परिवार वाले भी विरोध कर रहे थे, तो अब होगी वह समस्या दूर। इसके अलावा विवाह का विचार बनेगा, विवाह के योग भी बनेंगे, तो यहाँ पर भी समस्या अगर आ रही थी तो वह भी होगी दूर। राजनीतिक सफलता मिलेगी। अगर आपकी धनु राशि है, आप राजनीति में हैं तो वहाँ पर भी आपको सफलता मिलेगी। और चतुरता से काम करेंगे, सबसे बड़ी बात, चतुरता से काम करेंगे, जो भी काम करेंगे, नौकरी में है, व्यापार में है, चतुरता से काम करेंगे तो वहाँ पर लाभ वाली स्थिति रहेगी। अगर आपकी धनु राशि है, आप शेयर मार्केट का काम जानते हैं, शुरू से ही करते हैं, तो अब आपको वहाँ पर भी लाभ मिलेगा। लेकिन शेयर मार्केट का काम उन लोगों को बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिनको इस मार्केट का नॉलेज नहीं है। तो इस बात को भी ज़रूर नोट कर लें। किसी भी व्यक्ति को अगर शेयर मार्केट का काम करना है तो साल दो साल उस मार्केट को समझना पड़ता है, फिर उसके बाद ही उस काम को करना ठीक रहता है। अगली स्थिति, इस जो राहु था आपके भाग्य को भी देख रहा था, तो वहाँ से भी समस्या दूर होगी। शुभ यात्राएं होगी, यात्राओं में लाभ मिलेगा, विदेश यात्रा का योग भी बन सकता है, तो वहाँ पर भी ध्यान देंगे, सफलता मिलेगी। या और कोई विदेश यात्रा से संबंधित रुकावट आ रही थी तो वह अब दूर होगी। धार्मिक विचार बनेंगे, धर्म में रुचि होगी, दान पुण्य करेंगे, स्वभाव में भी विनम्रता रहेगी, रिश्तेदारों से लाभ वाली स्थिति रहेगी। दान पुण्य करेंगे तो बहुत अच्छी स्थिति है, दान पुण्य वाला योग बनेगा। अब आप दान पुण्य भी करेंगे। शुभ यात्राएं भी हो सकती है, धार्मिक यात्राओं का योग भी इस समय में बन सकता है। अचानक लाभ होना, भाग्य का विकास होना, कोई रुकावटें थी तो वे दूर होगी, चाहे व्यापारिक हो चाहे नौकरी में हो, सारी रुकावटें अब दूर होने वाली है। और सबसे बड़ी बात, आपको अधिकार मिल सकता है, नया पद मिल सकता है, या आप कहीं अध्यक्ष बन सकते हैं, राजनीति में हैं तब भी अच्छा पद मिल सकता है। हर क्षेत्र में आपको कहीं ना कहीं अधिकार, मान सम्मान की वृद्धि होगी। और लोगों के प्रति अब आपकी सद्भावना भी होगी। आपकी भावना जो बुरी थी, मान लीजिए सभी की तो नहीं होती है, लेकिन किसी किसी धनु राशि वाले जातक की अगर सद्भावना अच्छी नहीं थी तो वह भी अब भावना शुद्ध होगी और इससे भी लाभ मिलेगा। वैसे हर व्यक्ति को अपनी भावनाओं को कंट्रोल में रखना चाहिए। बुरी भावना है तो उसको सामने नहीं लाना चाहिए। अच्छी भावना, सद्भावना रहेगी तो सभी के साथ प्रेम रहेगा और उससे आपका भी सम्मान बढ़ेगा, मान सम्मान की वृद्धि होगी। अगर आप बुरी भावना रखेंगे, बुरे विचार रखेंगे, लोगों के बारे में बुरा, बुरी बात करेंगे, किसी दूसरे व्यक्ति के सामने किसी तीसरे व्यक्ति की बुराई करेंगे, तो फिर आपका जो मान सम्मान है इतना नहीं रहेगा। तो यहाँ पर ये सारी स्थितियाँ भी अब सुधरने वाली है। फिर इसकी अगली स्थिति जो है, यह आपकी आमदनी को भी देख रहा था राहु इतने समय से। चंद्र कुंडली देखें तो वहाँ से यह आपके ग्यारहवें भाव को, चंद्र कुंडली के ग्यारहवें भाव को भी देख रहा था। यदि धनु लग्न की कुंडली है आपकी, नोट कर लें, धनु लग्न की कुंडली है, नौ नंबर से बनने वाली धनु लग्न, डी वन चार्ट भी नौ नंबर का है, तब भी उनको धनु राशि नहीं है लेकिन धनु लग्न है, तब भी ऐसे ही फल रहेंगे। तो आमदनी में वृद्धि होगी, रुका पैसा आएगा, आमदनी अच्छी बढ़ सकती है, धन मिलेगा। नौकरी में भी पदोन्नति हो सकती है, वहाँ पर भी आपका पोस्ट बढ़ेगी या वहाँ पर सबसे बड़ी बात इनकम बढ़ेगी, मित्रों का सुख मिलेगा, व्यापार में भी पैसा बढ़ेगा, व्यापार में भी पैसा बढ़ेगा, अब इनकम बढ़ेगी, थोड़ी मेहनत भी करेंगे और लाभ भी मिलेगा। मित्रों का भी सुख मिलेगा, जो मित्र हैं दूर रहते हैं या आपसे दूर हो गए हैं किसी कारणवश, वे भी अब आपके नज़दीक आएंगे, उनसे भी वापस मित्रता ठीक रहेगी, स्थिति ठीक है। भाई बहनों का भी सुख मिलेगा, विशेषकर बड़े भाई बहन हैं तो उनसे भी लाभ मिलेगा। कोई समस्या थी तो उसका सुलटारा होगा। पैतृक कोई विवाद है संपत्ति का तो वह भी अब समाप्त होगी। सामाजिक लाभ भी मिलेगा, लोगों से मिलना जुलना, समाज में आना जाना, इस प्रकार की स्थितियां बनेगी और वहाँ से भी लाभ वाली स्थिति रहेगी। सबसे बड़ी बात, वाहन, सुख सुविधा के साधन, प्रॉपर्टी, इस प्रकार के योग भी आपको बनेंगे, लाभ मिलेगा। क्योंकि पैसा आएगा तो कहीं ना कहीं कोई बड़ी खरीदारी भी हो सकती है, स्थिर संपत्ति भी खरीद सकते हैं। मशीनरी खरीदना, घर में सुख के साधन खरीदना, इस प्रकार के योग भी बनेंगे। आकस्मिक धन लाभ का योग है, अचानक लाभ भी मिलेगा, कहीं से आपको अचानक लाभ भी मिल सकता है। और जो भी काम करेंगे बड़ी कुशलता के साथ करेंगे। इस समय में 18 महीने आपके लिए अब इन क्षेत्रों में अच्छे रहेंगे, लाभ उठाएं। लोगों से मिलना जुलना होगा, वहाँ से भी लाभ वाली स्थिति रहेगी। कुल मिलाकर सामाजिक काम करेंगे तो वहाँ पर भी मान सम्मान की वृद्धि होगी, सामाजिक कार्यों में रुचि भी अब बढ़ेगी, पहले नहीं थी तो अब बढ़ेगी। घर में भी शुभ मांगलिक कार्य होंगे, विवाह या अन्य शुभ मांगलिक कार्य घर में हो सकते हैं, उन पर खर्च भी होगा लेकिन अच्छा खर्च होगा। और इसके अलावा जो भी आपकी इच्छा थी, जो रुकी हुई थी इच्छा, उसकी पूर्ति अब होने वाली है। मान लीजिए कोई कुछ खरीदना चाहते हैं या इसके अलावा कोई इच्छा थी आपकी, तो उसकी पूर्ति अब होने वाली है।
कोई काम आपने शुरू किया लेकिन रुक गया तो वह काम अब शुरू होने वाला है। अब एक बात और है अंतिम स्थिति कि इस राहु की आपकी शरीर पर भी दृष्टि थी, आपकी राशि पर भी इसकी दृष्टि थी, धनु राशि पर सीधी दृष्टि राहु की थी और गुरु की भी दृष्टि है, लेकिन राहु की दृष्टि हट जाएगी तो केवल गुरु की दृष्टि रहेगी तो शरीर का सुख भी मिलेगा, आलस्य दूर होगा। मान लीजिए कोई काम आप नहीं कर पा रहे हैं लेकिन अब साहस के साथ उस काम को करेंगे, गुस्से में कमी होगी तो सारी स्थितियाँ अच्छी होगी, तो गुस्से में कमी भी होगी, ज्ञान की वृद्धि होगी। गुरु अकेला देखेगा तो ज्ञान की भी वृद्धि होगी, शिक्षा में लाभ इसी प्रकार मिलेगा, इसी से मिलेगा। यात्राओं में भी लाभ वाली स्थिति रहेगी, कई बार बता चुका हूँ, दो बार तो मैं बता ही चुका हूँ। विदेश यात्रा, धार्मिक यात्रा, अन्य प्रकार की यात्रा, व्यापारिक यात्रा, सभी प्रकार की यात्राओं में लाभ वाली स्थिति रहेगी। स्वभाव में परिवर्तन होगा, यह भी बता चुका हूँ। गुस्से में कमी होगी तो स्वभाव में अपने आप ही परिवर्तन होगा। और सम्मान, सबसे बड़ी बात, जो सम्मान में कमी आ रही थी वह दूर होगी, दिनचर्या अच्छी रहेगी, सबसे बड़ी बात। ये लग्न को केवल अब गुरु देखेगा, राहु नहीं देखेगा, तो क्या होगा? आपका शरीर अच्छा रहेगा, शरीर पे कोई समस्या आ रही थी तो वह दूर होगी, दिनचर्या में सुधार होगा और नए नए काम करने की रुचि बढ़ेगी, जिज्ञासा बढ़ेगी, हर चीज़ को जानने की इच्छा बढ़ेगी, ये कैसे होता है, इसको सीखूं, इसको समझूं, तो ये सारी स्थितियां अच्छी रहती। छोटा बच्चा है तो उसमें भी जिज्ञासा बढ़ेगी तो माता-पिता को भी वहाँ पर खुशी होगी। अगर बच्चे की धनु राशि है तो जिज्ञासा बढ़ेगी तो लाभ मिलेगा। तो कुल मिलाकर इन क्षेत्रों में इस राहु के प्रभाव अब समाप्त हो जाएंगे और अब ये जो स्थितियां हैं ये शुभ होने वाली है। इसके अलावा राहु के नुकसान क्या हो सकते हैं या क्या सावधानी रखनी है उसके बारे में आगे मैं आपको अलग से वीडियो भेजूंगा, उसमें आपको यह बताऊंगा कि आपको क्या सावधानी रखनी है। सबसे पहली बात, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लाइक करेंगे तो हमें भी पता लगे कि इस वीडियो को ऐसे ही वीडियो आगे भी बनाऊं, आपको भेजूं, ताकि आपको भी जानकारी पूरी मिल सके समय पर। और वीडियो अगर आप लाइक नहीं करेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि आपको पसंद ही नहीं है। और अधिक से अधिक शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले समय में जो भी जानकारी नेक्स्ट दूंगा आप तक समय पर पहुंच पाएगी। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।